आज मैं आप सभी को निर्जला एकादशी व्रत की कथा, महत्व व विधि बताती हूँ, जो इस प्रकार है। निर्जला एकादशी साल की सभी एकादशियों में बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। पुराणों के अनुसार ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को निर्जला एकादशी कहा जाता है। इस व्रत में बिना पानी पिए उपवास किया जाता है। निर्जला एकादशी व्रत की विधि इस प्रकार है। निर्जला एकादशी व्रत करने वाले व्यक्ति को एक दिन पहले यानी दसवीं के दिन से ही नियमों का पालन करना चाहिए। एकादशी के दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय का मंत्र जाप करना चाहिए। निर्जला एकादशी के दिन गौदान का विशेष महत्व होता है। निर्जला एकादशी के दिन दान पुण्य और गंगा स्नान का भी बहुत महत्व माना जाता है। द्वादशी को तुलसी के पत्तों आदि से भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। पूजा पाठ के बाद ब्राह्मणों को भोजन करवाकर दक्षिणा तथा कलश सहित विदा करना चाहिए। अंत में भगवान विष्णु तथा कृष्ण का स्मरण करते हुए स्वयं भोजन ग्रहण। निर्जला एकादशी व्रत का महत्व। पुराण के अनुसार ज्येष्ठ माह की शुक्ल एकादशी को यानी निर्जला एकादशी के दिन व्रत करने से सभी तीर्थों में स्नान के समान पुण्य मिलता है। इस दिन जो व्यक्ति दान करता है, वह सभी पापों का नाश करते हुए परम पद प्राप्त होता है। इस दिन अन्न, वस्त्र, जौ, गाय, जल, छाता, जूता आदि का दान देना शुभ माना जाता है। निर्जला एकादशी व्रत की कथा इस प्रकार है। एक बार पांडुपुत्र भीमसेन ने श्री वेद व्यास जी से पूछा कि हे परम पूजनीय विद्वान पितामह, मेरे परिवार के सभी लोग एकादशी व्रत करते हैं वह मुझसे भी करने के लिए कहते हैं, किंतु मुझसे भूख नहीं बर्दाश्त होती। आप कृपया करके मुझे बताएं कि उपवास किए बिना एकादशी का फल कैसे मिल सकता है। वेद व्यास जी बोले, पुत्र भीम, यदि आपको स्वर्ग बड़ा प्रिय लगता है, वहाँ जाने के लिए इच्छा है और नरक से डर लगता है, तो हर महीने की एकादशी का व्रत करना ही होगा। भीम कि यह उनसे नहीं हो पाएगा। तो श्री वेद व्यास जी बोले कि ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी को व्रत करना उसे निर्जला कहते हैं। उस दिन अन्न तो क्या पानी भी नहीं पिया जाता है। एकादशी के अगले दिन प्रातःकाल स्नान करके स्वर्ण व जल दान करना।
वह करके परायण के समय ब्राह्मणों व परिवार के सहित अन्न आदि ग्रहण करके अपने व्रत को विश्राम देना। जो एकादशी तिथि के सूर्योदय से द्वादशी की तिथि सूर्योदय तक बिना पानी पिए रहते हैं तथा पूरी विधि से निर्जला व्रत का पालन करता है, उसे साल में जितनी एकादशियाँ आती हैं उन सब एकादशियों का फल प्राप्त होता है। यह सुनकर भीमसेन ने उस दिन से इस निर्जला व्रत करने का पालन कर लिया और सारे पापों से मुक्त हो गए। बोलो विष्णु भगवान की जय।